हेलो फ्रेंट्स बूड इवनिंग वल्कम बड़ को मैं चैनल असा करता हूं आप सब लोग ठेक होंगे तो फ्रेंट्स मैं हूं कनिसी रहवा में और यह जो कनिसी रहवा है यह बरंपुर से 7 किलोमेटर के डिस्टेंस पर सिच्टेटड है और यह एनेज 16 के साइट में है और यहाँ पर आएंगे तो बहुती स्वादिष्ट खाने का अनन्द ले सकते हैं तो यह है अंदर का नजारा कनिसी रहवा का तो फ्रेंट्स बिना टाइम वेस्ट किये तो चलिए अंदर चलते हैं और देखते हैं कनिसी रहवा में आपको क्या कुछ खाने मिलेगा तो अंदर चलते ही आपको लेट साइड में लकड़ी के खाट मिलेंगे और राइट साइड में टेबली सेड का जो है वो एर्रेंजमेंट मिलेगा तो दोस्तों अंदर यहां पर लकड़ी के चोटी-चोटी काट भी डाले गया है जिसे की ड्राइवर लोग को इसमें बैट के खाने में बड़ा ही मज़ा आता है और अगर आप फैमिली के साथ आते हैं तो यहां पर चेयर टेबल का भी बंद बसते तो यहां पर बैट के भी आप अराम से खाना बिना सब्सक्राइब कर सकते हैं अपना खाना ओडर करते हैं और यहां पर आपको वैज नॉन वैज दोनों आइटेम मिल जाएंगे एंस मैंने ओडर किया है रोटी और मेटल क्योंकि मैं नॉन वैज खाता हूं और हमारी जो धरम पत्मी है उनके लिए आपको बताते हैं तो यहां पर हमको एक प्याज मिर्च और थोड़ा सा नमख भी एक्स्ट्रा मिल जा है और यह है हमारी धरम पत्नी पुजारानी और इनको काफी ज्यादा भूक लग रहे हैं और यह खाना शुरू कर दिया है वी से ही तो चलिए मैं भी खाना शुरू कर करें लेता हूं तो मैं स्टार्ट करूंगा मटन से तो यहां पर आप देख रिपते हैं कि मटन की कॉंटिटी है जो बहुत ही ज्यादा है और पीसेस के जो साइज भी है वो भी काफी बढ़िया आए और यह जो पीसेस है यह एक्से से पक भी गया है तो इससे लिए मैं पह पर आपके जो एश्टे वो बहुती सामदा है तो क्या है पूरा क्या खाना कैसा लग़ा है तो खाना खाने के तुरंट बाद हमारी पत्मी को जो है मिठाई खाने का मन किया तो हम दौर दौर के चले आए फ्रेच के पास निकालो घाओ जल्दी को रजल्दी तो दोस्तो खाना वाके ही बहुत ही टेस्ट था आप लोग एक बार आके जरूर टेस्ट केए तो दोस्तो मेरे को अब मालूम है कि यह मेरे को इसमें से थोड़ा सा भी नहीं देने वाली सब अकेली ही खा जाएंग कैसा है मिठाई में आपको रवड़ी कश्टर्ड और बहुत सारे चीज़े मिलेंगे और सारे तरह के कोड़ेंगे यहाँ पे आपको मिल जाएंगे कि अजबվना धार अपको मिलेंगेativ ही है झाल झाल